इस वीडियो में दी हुई जानकारी internet से ली गई है। हम इस वीडियो में किसी भी दवाई का प्रचार नहीं करते। किसी भी दवाई को इस्तमाल करने से पहले एक बार doctor से जरूर सलाह ले। अगर आप इस वीडियो को देख कर किसी दवा का उपयोग करते हैं और आपको कोई side effect होता है, तो उसमें हमारी कोई जिम्मिदारी नहीं होगी। अमगेट 625 टेबलेट एक पैनिसिलिन प्रकार का एंटी बाउटिक है जो आपके शरीर को बैक्टीरिया के कारण होने वाले संक्रमन से लड़ने में मदद करता है। इसका उपयोग फेफडों यानि की जैसे निमोनिया, कान, नाक साइनस, मूतरपत, त्वचा और कोमल उतकों के संक्रमन के इलाज के लिए किया जाता है। यह सामानि सर्ती जैसे वाइरल संक्रमन के लिए काम नहीं करेगा। पेट खराब होने की संभावना को कम करने के लिए अमगेट 625 टैबलेट को भोजन के साथ लेना सबसे अच्छा होता है। आपको इसे अपने चिकित सक द्वारा निर्धारित समय सारणी के अनुसार नियमित अंतराल पर नियमित रूप से लेना चाहिए। इसे हर दिन एक ही समय पर लेने से आपको इसे लेना याद रखने में मदद मिलेगी। खुराक इस बात पर निर्भर करेगा कि आपका इलाज क्या किया जा रहा है। लेकिन आपको हमेशा आपने डॉक्टर द्वारा बताये अनुसार इस एंटी बाउटे का पूरा कोस पूरा करना चाहिए। जब तक आप बहतर महसूस नहीं कर लेते तब तक इसे लेना बंद न करें। यदि आप इसे जल्दी लेना बंद कर देते हैं तो कुछ बैक्टीरिया जीवित रह सकते हैं और संक्रमन वापस आ सकता है या खराब हो सकता है। इस दवा के सबसे आम दुश प्रभावों में उल्टी, मतली और दस्ट शामिल हैं। ये आम तोर पर हलके होते हैं लेकिन अपने डॉक्टर को बताएं कि क्या ये आपको परेशान करते हैं या नहीं जाएंगे। इसे लेने से पहले अपने डॉक्टर को बताएं कि क्या आपको किसी एंटीबाउटिक से अलजी है या किड्नी या लीव की कोई समस्या है। आपको अपनी स्वास्थ्य सेवा टीम को उन सभी अन्य दवाओं के बारे में भी बताना चाहिए जो आप ले रहे हैं क्यूंकि वे इस दवा को प्रभावित या प्रभावित कर सकती हैं। इस दवा को आमतोर पर गरभावस्था और स्तनपान के दोरान उपयोग करने के लिए सुरक्षित माना जाता है यदि डॉक्टर द्वारा निर्धारित किया गया हो। विडियो को पूरा देखने के लिए धन्यवाद। अगर आपको विडियो अच्छी लगी हो तो विडियो को लाइक करें। और साथ ही हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल आइकॉन पर क्लिक करें। और आल नोटिफिकेशन को क्लिक करें। धन्यवाद।